नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को पूरे hindi sahitya warta परिवार की तरफ से दीपावली की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। और इससे पहले कि आज की हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, इसमें हम किन किन चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं इस बात को हम देख लेते हैं। और सबसे पहले मैं आप सब लोगों से माफ़ी चाहूँगा कि एक बहुत लंबे अंतराल के बाद जो है ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। हालांकि मैंने कोशिश की थी कि बहुत जल्दी इस वाली जो क्वेश्चन सीरीज़ को कंप्लीट कर दिया जाए, क्योंकि इसमें हम देखिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर कॉलेज कैडर की जो परीक्षा हुई थी पहले, उनके जो दो क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हमने सिर्फ थर्टी क्वेश्चंस पहले देखे थे और आज हम इसके बाद वाले जो आगे के क्वेश्चन हैं इनको डिस्कस यहाँ पर करेंगे कि कौन-कौन से जो प्रश्न हैं जिनको हम यहाँ पर करेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपना जो प्रश्न संख्या इकतीस है वो क्या रखा गया है। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है देखिए, जब हम होते तब तू नाही, अब तू ही है मैं नाही। अतल अगम जैसे लहरी मई उदधि जल केवल जल माही। उपयुक्त जो काव्य पंक्तियां हैं उनके रचनाकार कौन हैं? तो इन पंक्तियों की जो रचनाकार हैं देखिए यहाँ पर सिंपल सा ये प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यही है कि जो आपका ये पंक्तियां हैं, जितने भी यहाँ पर जो प्रमुख नाम है देखिए भक्तिकाल के, चाहे वो कबीर हो, चाहे रैदास हो, चाहे आपका नामदेव हो या कुंभनदास हो, इन सब से आप देखते हैं अक्सर जो इनकी काव्य पंक्तियां हैं वो पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि ये वाली जो काव्य पंक्तियां हैं ये रविदास की पंक्तियां हैं। और रैदास से आपको कौन-कौन सी और चीज़ें जो हैं वो जो महत्वपूर्ण हैं जिनके बारे में आपको याद रख लेना है। और एक तो इनकी खैर यही पंक्ति इंपॉर्टेंट है कि जब हम होते तब तू नहीं, जब हम में अहम की भाव होता है तब भगवान हमारे में जो है वो नहीं हमें प्राप्त हो सकता। यही चीज़ यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं। और दूसरी इनकी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज पंक्ति है देखना, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ठीक है, ये वाली पंक्ति इनकी इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ जाके कुटुंब सब ढोर ढोबंत, ये वाली पंक्ति भी रैदास की बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसको भी आपने याद रख लेना है, ठीक है। इसके अलावा कबीरदास की पंक्तियां तो खैर आप जानते ही हैं कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, नामदेव की पंक्तियां भी इंपॉर्टेंट है, कुंभनदास इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है पंक्तियों के मामले में, लेकिन इनकी एक पंक्ति जो है वो सब लोगों को ही मालूम होती है। देखना, कुंभन को कहा सीकरी सो काम, आवत जावत पनैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम। कुंभन नहीं है उसमें, आ, पहले उसमें संतन को कहा सीकरी सो काम। तो ये चीज़ आपने यहाँ ध्यान रख लेनी है। ये वाली पंक्ति ही इनकी अक्सर पूछी जाती है बार बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, ज्ञानबोध के रचयिता कौन है? तो सिंपल सा प्रश्न जो आपका भक्तिकाल है वहीं से पूछा गया है, इसको देखिए। और आपने पीछे वाले वीडियोस में भी देख लिया था कि भक्तिकाल से जो है बहुत ज़्यादा प्रश्न यहाँ पर प्रेफर किए गए हैं और बिल्कुल आ, मतलब आपको प्रश्न इतने ज़्यादा टफ भी नहीं पूछे गए और इतने ज़्यादा आसान भी नहीं पूछेंगे, तो बिल्कुल आ, एक जो आपका आ, मध्यम स्तर के जो प्रश्न हैं वो इसमें रखे गए हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर अगला जो प्रश्न है देखिए, ज्ञानबोध, सीधी सी रचना पूछी गई है। तो यहाँ पर ज्ञानबोध के जो रचयिता हैं ये है मलूक दास। तो मलूक दास बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना, आपका जो निर्गुण संत काव्यधारा के संतों में पंद्रह सौ चौहत्तर में इनका जन्म हुआ था, ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। पुरुषोत्तम दास के ये शिष्य रहे हैं, क्योंकि कई बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि जो मलूक दास थे क्या वो रामानंद के शिष्य रहे हैं, तो नहीं थे। इनकी एक रचना आती है देखना, सुख सागर, जिन्होंने अपने, जिसमें इन्होंने अपने गुरु के बारे में जो है नाम बताया है उनका पुरुषोत्तम। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान में रख लेनी है। इसके अलावा सुंदरदास की जो प्रसिद्ध रचना है देखिए वो कौन सी है, वो है ज्ञान समुद्र। कासिम शाह की तो खैर आप जानते ही हैं, हंस जवाहिर एंड अक्षर अनन्य की तो बहुत सारी हैं। और अक्षर अनन्य से आपको याद रख लेना है कि ये जो आपका इंपॉर्टेंट नाम है देखना, इसने निर्गुण संत कवि में सबसे ज़्यादा योग साधना पर बल दिया है, तभी तो आप देखेंगे ध्यान योग, राजयोग, इस तरीके से कुछ इनकी रचनाएं हमें मिलती हैं। तो छत्रसाल के ये गुरु भी रहे हैं, ये चीज़ भी आपको साथ साथ में इनसे याद रख लेनी है। तो चलिए ये हो गया थर्टी सेकेंड जो क्वेश्चन था उसके बारे में। अब हम थर्टी थर्ड जो क्वेश्चन है देखिए, तैंतीसवां प्रश्न, उसके बारे में देखते हैं। निर्गुण पंथ के संतों के संबंध में यह अच्छी तरह समझ रखना चाहिए कि उनमें कोई दार्शनिक व्यवस्था दिखाने का प्रयत्न व्यर्थ है। उस पर द्वैत, अद्वैत, विशिष्टाद्वैत आदि का आरोप करके वर्गीकरण करना दार्शनिक पद्धति की अनभिज्ञता ही प्रकट करेगा। ये पंक्तियां किस आलोचक ने कही हैं? देखिए ये वाली जो पंक्तियां हैं ये भक्ति काल, जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास है, भक्ति काल का जो प्रकरण नंबर दो है, सेकंड प्रकरण से इन्होंने ये अपनी जो लाइन है वो रखी हुई है। तो आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जितने भी हमने अभी तक प्रश्न देखे, देखिए बहुत ज़्यादा इनकी जो पंक्तियाँ यहाँ पर पूछी गई हैं। तो याद रख लेना है आपको कि जब भी आप एच पी पी एस सी का एग्ज़ाम देने जा रहे हों या की तैयारियां करेंगे आप इस एग्ज़ाम की, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास को हमें ज़रूर अपने पास रखना पड़ेगा, क्योंकि इससे बहुत सारी जो पंक्तियों वाले प्रश्न तो खैर मुझे लगता है कि मैक्सिमम जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के ही इतिहास से पूछे गए हैं। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि सिर्फ शुक्ल ही शुक्ल को पूछा जा सकता है, हो सकता है आचार्य जो आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी रहे हैं वो भी एक समर्थ आलोचक हैं, उनकी भी पंक्तियां पूछी जाती हैं। बच्चन सिंह का इतिहास इंपॉर्टेंट है और आपका रामस्वरूप चतुर्वेदी का भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन उनसे सबसे पहले जो नाम आता है वो रामचंद्र शुक्ल का ही है। तो भक्तिकाल को इन्होंने कितने प्रकरणों में बांटा था, ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि इसको इन्होंने छः प्रकरणों में विभाजित किया है, तो ये भी आपको यहाँ ध्यान रख लेना है। तो यहाँ पर ये जो बात थी ये थी भक्तिकाल के प्रकरण नंबर टू में, ठीक है, इस बात को आपने यहाँ ध्यान रख लेना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम इसके बाद आगे अगला जो प्रश्न है देखिए थर्टी फोर्थ जो क्वेश्चन है, मृगावती के रचनाकार कौन है। ये भी बहुत ही सिंपल और आसान सा प्रश्न है, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न आपके गलत नहीं होने चाहिए और ये प्रश्न आपको आपकी जो मेरिट को जो है डिसाइडिंग करने वाले होते हैं कि आप किस दिशा में जा रहे हैं। अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन गलत कर देंगे तो फिर चांसेस बहुत ज़्यादा घट जाते हैं, ठीक है। तो ये मृगावती जो है देखिए कुतुबन की रचना है और इसको किसने माना था, सूफी प्रेमाख्यानक की प्रथम रचना, ये आपको याद रख लेना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे क्या माना था, प्रथम प्रेमाख्यानक रचना माना है। आ, तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर याद रख लीजिए। मंझन की आप सब लोग जानते हैं, मधुमालती इनकी रचना थी और मधुमालती जो है ये अन्य सूफी प्रेमाख्यानक काव्यों से इसलिए थोड़ी सी भिन्न है क्योंकि इसमें जो है जो बहुपत्नीवाद रहा है, जो सूफी प्रेमाख्यानक काव्य की एक महत्वपूर्ण विशेषता भी मानी जाती है देखिए, उसका इसमें हमें अभाव देखने को मिलता है। जबकि इसमें दो प्रेम कथाएं समानांतर रूप से चलती हैं, एक तारा और प्रेमा की भी इसमें साथ चलती है और दूसरी तरफ मनोहर और मधुमालती की जो प्रेम कथा है वो तो खैर साथ में चलती ही रहती है। तो इस चीज़ का भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए कि इसमें दो समानांतर कथाएं जो है वो एक साथ चलती हैं। जायसी का खैर आप सब लोग जानते हैं, पद्मावत थी, अखरावट थी और आखिरी कलाम थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इन तीन रचनाओं को ही माना है। इसके अलावा इसने एक लघु प्रेमाख्यानक काव्य भी लिखा था चित्ररेखा शीर्षक से, कन्हावत शीर्षक से भी इसने एक अन्य रचना रची है, तो वो भी आपने यहाँ पर याद रख लेनी है मलिक मोहम्मद जायसी से। लास्ट में उस्मान की रचना आती है, देखिए उस्मान की थी चित्रावली, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, उसको भी आपने याद रख लेना है। एंड चित्रावली के जो कुमार ये नायक रहे सुजान कुमार, उसको भी आपने याद रख लेना है। और साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि यहाँ पर जो बाहरी द्वीप हैं उनका वर्णन भी इसमें किया गया है, या विदेशी द्वीपों का वर्णन जो है वो किस रचना में हुआ है, तो आपको याद रखना है उस्मान की चित्रावली में हुआ है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है चित्रावली के रचनाकार, ये अभी हमने डिस्कस कर लिया, इसमें याद रखने वाली और कोई भी बात नहीं है, उस्मान की ये रचना है। देखिए तो जो आपका सूफी प्रेमाख्यानक काव्य है, देखिए अभी हम भक्ति काल के ही ज़्यादातर प्रश्न यहाँ पर देख रहे हैं कि पूछे गए हैं, ठीक है, तो इनको आपने याद रख लेना। मंझन की हमने डिस्कस कर ली और कासिम शाह की भी डिस्कस कर ली, कुतुबन की भी डिस्कस कर ली हमने ऊपर ही रचनाएं। आखिरी कलाम में किस मुगल बादशाह की प्रशंसा की गई है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि इसमें बाबर की प्रशंसा की गई है और साथ ही साथ इसमें इन्होंने क्या किया है, अपने जन्म वर्ष से लेकर के बातें भी कही हैं, जहां पर ये कहते हैं कि भा अवतार मोर नौ सदी तीस बरस ऊपर कवि बदी, ये वाली पंक्तियां जो हैं किसने कही हैं, मलिक मोहम्मद जायसी जी ने कही हैं। तो यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रख लेना है। लेकिन जो मलिक मोहम्मद जायसी थे उनकी कुरूपता का मजाक किसने उड़ाया था, वो शेरशाह सूरी ने उड़ाया था, ठीक है, ये बात भी आपको यहाँ ध्यान रख लेनी है। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि आखिरी कलाम में किस चीज़ का वर्णन है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि यहाँ पर इन्होंने जन्म के साथ साथ जो है जो कयामत है उसका वर्णन भी इसमें इसी रचना में किया है, इस बात को भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए सैंतीसवां प्रश्न है, बरुनी के बरनो इमी बनी साधे बाण जानू दुई अनी, उन बानन आस अस को जो न मारा बेदी रहा सगरो संसारा।
तो उपयुक्त जो काव्य पंक्तियां हैं इसके रचयिता कौन है। एक बार फिर से आप देखेंगे कि प्रश्न पूछने का जो तरीका है वो लगभग दो तरीके से ही ज़्यादातर हमें देखने को मिल रहा है, या तो पंक्ति पूछी जा रही है या फिर डायरेक्ट रचना ही पूछी जा रही है। तो यहाँ पर इसके जो रचनाकार हैं देखिए ये है मलिक मोहम्मद जायसी, इस बात को भी आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। बाकी नूर मोहम्मद कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पंक्तियाँ नहीं हैं, लेकिन इनकी एक ही आती है देखना, हिंदू मग पर पाँव ना रखे हूँ काजो हिंदू बाके हूँ, ये जो ये वाली पंक्ति इसकी इंपॉर्टेंट है। बाकी कबीर और तुलसी की खैर आपको पढ़नी ही पड़ेगी, इनकी कोई एक नहीं बल्कि बहुत सारी पंक्तियां हैं। जैसा कि अगला प्रश्न आपका है देखिए, गिरा अर्थ जल बीच सम कहिए तो भिन्न न भिन्न, ठीक है, बंदो सीताराम पद जिन्हीं परम प्रिय खिन्न, ये जो काव्य पंक्तियाँ हैं ये हैं यहाँ पर आपकी जो तुलसीदास रहे हैं, रामचरित मानस की ये पंक्तियाँ हैं, तो इनको आपने याद रख लेना है। और रामचरित मानस में जो दोहा चौपाई पद्धति रही है या जिसको हम कड़वकबद्ध रचनाएं भी कहते हैं, तो इसमें इन्होंने इस शैली में आपका जो तुलसीदास रहे हैं इन्होंने भी लिखा है। तो रामचरितमानस की ये पंक्तियाँ देखना, इसको आपने याद रख लेना है। और तुलसीदास से आपको एक तो रामचरितमानस हो गया और दूसरी इनकी जो प्रसिद्ध रचना है कवितावली, इन दो रचनाओं से इनकी जरूर जो है वो पंक्तियाँ पूछी जाती हैं, तो इन बातों को आपने याद रख लेना है। यहाँ पर देखिए केशव और रहीम, इनसे कोई भी प्रश्न ऐसा पंक्ति वाला वैसे आज तक पूछा नहीं गया है, तो यहाँ पर इसलिए भी थोड़ा सा कई बार आपको इस तरीके से एलिमिनेट करना है अगर हमें कई बार कुछ चीज़ें ना आए, है ना, तो ये आप यहाँ पर ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट आता है थर्टी नाइन्थ जो क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी रचना स्वामी अग्रदास जी की नहीं है। तो यहाँ पर अग्रदास की जो रचना नहीं है देखिए वो कौन सी थी, वो थी छंदावली, तो इनको आपने याद रख लेना है। ध्यान मंजरी और राम ध्यान मंजरी ये लगभग एक ही है, और इसमें इन्होंने जो जो आपका श्री राम भक्ति में जो रसिक संप्रदाय रहा उसके जो सिद्धांत है वो इसने प्रस्तुत इसमें किए हैं ध्यान मंजरी में। ये बात आपने यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। और हितोपदेश भी इनकी एक महत्वपूर्ण कृति है, लेकिन यहाँ पर जो छंदावली है ये इनकी रचना नहीं होगी, इस बात को आपने याद रख लेना है। और ध्यान ये भी रखना है कि अग्रदास जो है राम काव्य के कवि रहे हैं। कई बार प्रश्न जो है इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि इनकी हमें पहचान करने को आनी चाहिए कि कौन सा आपका कृष्ण कवि है, कौन सा राम कवि है, ऐसा प्रश्न भी आता है। और राम काव्य में इन्होंने जो है रसिया भाव जो है, रसिक भाव जो है वो रखा था, ये भी आपको याद रख लेना था। इन्होंने अपनी गद्दी कहाँ पर स्थापित की थी, तो वो रैवासा में की थी, ये वाला प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, देखना, इसे भी याद रखना है। और इन्हें बाग बगीचों का प्रेमी कवि भी कहा जाता है। और ये किसने कहा था, ये इनके जो शिष्य रहे हैं नाभादास, उन्होंने कहा था, उस चीज़ को भी आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये वाला। नेक्स्ट आता है भक्तमाल में रामानंद जी, रामानंद जी के शिष्यों की संख्या कितनी बताई गई है। तो भक्तमाल के रचयिता हैं नाभादास, और यह है जो रचना है देखिए भक्तमाल परंपरा की प्रथम रचना इसे ही माना जाता है, तो इसको आपने याद रख लेना है। जो हमारे साहित्य इतिहास लेखन के जो आधारभूत स्रोत ग्रंथ माने जाते हैं उनमें से एक महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है भक्तमाल, इसको आपने याद रख लेना है। और इसमें इन्होंने जो आपके रामानंद के शिष्य थे देखिए उनकी संख्या इन्होंने बारह ही बताई है, तो ये बात भी आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, बार बार ये पूछा जाता है, तो इसको आपने याद रख लेना है।
उत्तम पद कवि गंग के कविता को बलबीर, केशव अर्थ गंभीर को सूर तीन गुण धीर। उपयुक्त दोहा किस कवि की स्मृति में कहा गया है? तो यहाँ पर ये जो दोहा कहा है देखिए ये रहा है आपका इसके लिए गंग कवि के लिए, ठीक है। तो इस बात को आपने याद रखना है कि उत्तम पद कवि गंग के कविता को बलबीर, केशव अर्थ गंभीर को सूर तीन गुणधीर, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रख लेनी है कि इसमें किसको आ, किसकी स्मृति में कहा गया है, ये गंग कवि की स्मृति में ही कहा गया है। तो ये सामान्य परिचयों के अंतर्गत आएगा आपको ये प्रश्न, थोड़ा सा डिटेल तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, मतलब इस तरीके के प्रश्नों के लिए, मतलब जो भी आपके प्रमुख प्रमुख राइटर हैं देखना, उनके लिए उनका जो सामान्य परिचय है मे भी वो आपको पूछा जा सकता है कि उसको आपको थोड़ा सा ढंग से पढ़ के जाना है। नेक्स्ट यहाँ पर एक बार फिर से पंक्ति वाला प्रश्न रखा है, देखिए है हरि भजन को परवान नीच पावे ऊंच पदवी बाजते निशान, भजन को प्रताप ऐसो जल तारे पाषाण। उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि ने लिखी हैं? तो यहाँ पर इसका जो सीधा सा आंसर हो जाएगा देखिए ये होगा आपका जो सूरदास रहे हैं, ये इनका इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं इसको भी आपने यहाँ पर याद रख लेना है। बाकी नंददास का भी पंक्ति से रिलेटेड इसका प्रश्न वैसे आज तक पूछा नहीं गया है। बिहारी की पंक्तियां इंपॉर्टेंट है देखना, उनको आपको पढ़ना पड़ेगा। चीत स्वामी और नंददास इनकी कोई पंक्ति यहाँ पर नहीं पूछी गई है आज तक एग्जाम में। तो कई बार आपने जो है थोड़ा सा इस तरीके से भी अपना दिमाग लगाने की कोशिश करनी है कि किन किन से जो है पंक्तियों से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पहले ही हमने पंक्ति डिस्कस कर ली थी कि आवत जात पनैया टूटी बिसर गयो हरिनाम, जिनको मुख देखे दुख उपजत तिनको करीबे परिसलाम। तो उपयुक्त जो काव्य पंक्तियां रही हैं यह किसकी पंक्तियां? तो ये आपके कुंभनदास की ही पंक्तियां हैं, ये मैंने आपको पहले भी कह दिया था, तो इनको आप यहाँ पर याद रख लीजिए। और कुंभनदास अष्टछाप में सबसे जो वरिष्ठ कवि माने जाते हैं देखना, उम्र के आधार पर इनको आपने याद रख लेना है। और इनको फतेहपुर सीकरी बुलाया गया था अकबर के द्वारा, ठीक है। तो जब अकबर से ये थोड़ा सा रुष्ट हो गए थे कि उन्हें क्यों बुलाया था, सिर्फ संगीत सुनने के लिए बुलाया गया था, तो इसलिए जो है आपको याद रख लेना है कि इस पर ये रुष्ट हो गए थे और उन्होंने ये चिढ़ कर ये पंक्तियाँ कही थी, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। और याद यहाँ से आपको ये भी रखना है कि ये जो है कीर्तन के लिए जाने जाते थे, और साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि ये जो गृहस्थ थे पूरे पूर्ण रूप से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए प्रश्न संख्या जो फोर्टी फोर्थ है, यहाँ पर लिखा है प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है। एक बार फिर से देखिए एक प्रश्न आपको ऐसा मिल रहा है जिसमें आपको सिंपली क्या पूछा गया है, जिसमें आपको पूछा गया है पंक्ति को। दूसरा प्रश्न आपको तुरंत मिल जाता है एक सीधा सा रचना वाला प्रश्न। तो यहाँ पर इसके जो रचनाकार हैं वो हैं रसखान। रसखान की प्रेम वाटिका बड़ी इंपॉर्टेंट रचना है देखनी, इसको आपने याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा दान लीला इनकी एक और कृति रही है। प्रेम वाटिका की एक बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है देखना, प्रेम प्रेम सबको कहत प्रेम न जानत कोई, ये वाली पंक्ति इसकी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लेकिन इसके साथ ही साथ रसखान की और भी पंक्तियां हैं देखना, उनको भी आप जरूर याद रखें। रसखान से रिलेटेड पंक्तियों वाले प्रश्न भी जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। तो याद रखने हैं आपको ये वाले प्रश्न भी।
नेक्स्ट आता है हनुमान नाटक के रचयिता कौन है? तो ये वाला प्रश्न जो है था ये बिल्कुल यहाँ पर गलत बताया गया है। इसमें जितने भी विकल्प दिए गए हैं देखिए इसमें से जो सही आंसर होना चाहिए था इनमें से कोई नहीं, और ये जो रचना है देखिए ये है हृदयराम की, ठीक है। केशवदास की थी रामचंद्रिका, तुलसीदास की रामचरितमानस, स्वामी अगरदास जो रहे आपके, इनसे तो हमने अभी देख लिया राम ध्यान मंजरी और ध्यान मंजरी रही, ठीक है, उसको आपने याद रख लेना। नावादास की हम सब लोग जानते हैं भक्तमालिन की एकमात्र रचना रही है, तो इस आधार पर यहाँ पर जो आंसर क्या हो जाना चाहिए था, ये क्वेश्चन ही गलत हो जाना चाहिए था, तो इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास इहकाल अली कली ही सुबंधी हो आगे कौन हवाल। यह दोहा किस राजा को लक्षित करके लिखा गया था? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि बिहारी सतसई का ये बहुत ही प्रसिद्ध दोहा है और बिहारी सतसई जो बिहारी के द्वारा लिखी गई थी और उनके जो आश्रयदाता थे वो थे महाराज जयसिंह। तो इसके लिए ही इन्होंने कहा था जब महाराज जयसिंह जो है अपनी छोटी रानी के प्रति अपना ज़्यादा ध्यान देने लगे थे, उनके प्रति आसक्त हो गए थे और राजकार्यों में वो ज़्यादा ध्यान नहीं देने लगे थे, तो उस वक्त इन्होंने इन्हें समझाते हुए ये वाली पंक्ति कही थी। और ये पंक्ति जो है हिंदी साहित्य में एक बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति कही जाती है। और याद रख लेना है देखना कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिहारी सतसई को ये भी कहा है कि इसका एक एक दोहा जो है वो एक रत्न के समान है, ठीक है। ये बात किसने कही है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही है हिंदी साहित्य के इतिहास में। और इसी बात को आपने याद रख लेना है कि इस जो आपका बिहारी सतसई रही है इसके लिए एक चीज़ और भी कही है कि सतसैया के दोहरे जीव नाविक के तीर, देखने में छोटे लगे घाव करे अति गंभीर। ये वाली पंक्ति भी इस रचना के लिए कही जाती है। और बिहारी सतसई से आपको बहुत सारे प्रश्न बनते हैं देखना कि किस रचना को आधार बना करके ये लिखी गई है, है ना, और किसने इसको जो है आपका दोहों का बादशाह कहा बिहारी को, और बिहारी सतसई पर टीकाएं किस किसने लिखी वो भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो उसको आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, ललित ललाम का वर्ण विषय क्या है? तो ये जो आपके रीतिबद्ध काव्य है देखना, रीतिबद्ध काव्यों में हम देखते हैं कि एक जो प्रश्न आपको पूछा जाता है कि बहुत सारी रचनाएं हैं, कुछ छंद निरूपक रही, कुछ अलंकार निरूपक रही, कुछ रस निरूपक रही, तो इसको कहते हैं हम काव्यांग निरूपण जो हुआ है वो किस प्रकार की रचनाओं का हुआ है। तो आपकी जो रीतिबद्ध रचनाएं रही हैं उनको ही हमने क्या है काव्यांग निरूपण के आधार पर विभाजित किया है। तो चार तरीके से ये विभाजन किया था जो डॉक्टर नगेंद्र रहे हैं। सबसे पहले सर्वांग निरूपक, फिर रस निरूपक, फिर अलंकार निरूपक, फिर छंद निरूपक। तो ये चार तरीके से यहाँ पर रचनाएं मिलती हैं। तो यहाँ पर हर एक जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध रचना रही है देखना, उनके बारे में आपको ज़रूर पढ़ के जाना है कि कौन सी जो है वो सर्वांग निरूपक है। सर्वांग निरूपक क्या होता है? मतलब जिसमें काव्य के सभी अंगों का निरूपण किया गया हो, जिसमें छंद की बात हो, जिसमें अलंकार हो, जिसमें आपका रस हो, ठीक है, या फिर आपका कुछ और चीज़ हो, तो उसको हम छंद निरूपण के अंतर्गत लेते हैं। जिसमें सिर्फ अलंकारों का वर्णन हो वो अलंकार हो गया, जिसमें आपका रस की बात कही गई हो तो वो रस निरूपक ग्रंथ हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ललित ललाम पूछा गया है। पहली चीज़ तो याद रख लेना ये किसकी रचना है, मतीराम की रचना रही है। तो दूसरा प्रश्न आपके लिए मैं यहाँ पर पूछता हूँ कि ललित ललाम जो थी इनकी रचना ये इन्होंने अपने किस आश्रयदाता के लिए समर्पित की थी? क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपने देखा होगा कि जो आपका मतीराम है उनसे ज़रूर प्रश्न ये पूछा जाता है कि उन्होंने जो अपनी रचनाएं हैं, सिर्फ जो इनकी एक पंक्ति एक रचना आती है देखना रसराज, उसे छोड़ के बाकी सब जो रचनाएं थी वो इन्होंने अपने आश्रयदाताओं के लिए क्या की थी, समर्पित की थी। तो आपने ये चीज़ मुझे बतानी है कि ललित ललाम जो है वो इन्होंने किस राजा के लिए समर्पित की थी। एंड यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा देखिए वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पर ललित ललाम जो है अलंकार निरूपक ग्रंथ रहा है। इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा महाकवि भूषण का भाई है? तो ये यहाँ पर भूषण का जो भाई था वो था चिंतामणि, और इन्हें त्रिपाठी बंधु के नाम से भी जाना जाता है। देखना भूषण हो गया, चिंतामणि त्रिपाठी हो गया, मतीराम हो गया और जटाशंकर त्रिपाठी। ये जो चार लोग रहे हैं ये थे आपके त्रिपाठी बंधुओं में, इनको आपने याद रख लेना है। और चिंतामणि से आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि चिंतामणि को किसने रीतिकालीन अखंड परंपरा का प्रवर्तक माना है, तो याद रख लेना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है चिंतामणि त्रिपाठी से मानते हैं कि रीतिकाल का जो आरंभ जो है यहाँ से हुआ था। ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। देव कवि भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है देखना यहाँ पर रीतिकाल में किस संप्रदाय में थे, ये वाला प्रश्न भी इनसे बनता है। और साथ ही साथ इनकी जो प्रसिद्ध रचना शब्द रसायन या काव्य रसायन रही है उसके बारे में आपने याद रखना है। और इन्होंने एक बहुत ही प्रसिद्ध रचना रची थी सुख सागर तरंग, उसको भी आपने याद रख लेना है, एंड जिसे नायिका भेद का विश्वकोश भी कहा गया है। बिहारी की खैर बिहारी सतसई थी, सोमनाथ की रसपीयूष निधि आती है जो बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, उसे भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार जियत मरत झुकी परत जेही चितवत एक बार। ये वाली पंक्ति मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति और बार बार ये एग्जाम में रिपीट होती रहती है। और तो ये पंक्ति जो है देखिए ये किसकी पंक्ति है, ये है रसलीन की पंक्तियाँ। ठीक है, बहुत ही आ, मतलब इंपॉर्टेंट है। रसलीन जो है आपके एक रसवादी रचनाकार ही रहे हैं, इनके नाम से ही आपको याद रख लेना है, रसलीन रसवादी। ठीक है, और इनकी दो ही रचनाएं मिलती हैं हमें देखना, रस प्रबोध और आ, एक अंगदर्पण शीर्षक से। ठीक है, तो इन दो रचनाओं को आपने याद रख लेना। और रस प्रबोध नामक इनकी एक रचना रही है, उससे ये जो पंक्ति है ये ली गई है, तो इसको भी आप यहाँ पर साथ साथ में याद रखिए, हो सकता है ये चीज़ भी आपको पूछी जाए। रसलीन के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनके तीन रूप हमें देखने को मिलते हैं। एक कवि के साथ साथ क्या थे ये, एक अच्छे सैनिक भी थे और इसके साथ ही साथ ये एक संगीतज्ञ भी रहे हैं। ये चीज़ भी आपको याद रख लेना है। कई बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा रीतिकालीन कवि एक कवि के साथ साथ एक अच्छे सैनिक और संगीतज्ञ भी रहे हैं, तो आपको याद रख लेना है रसलीन। और इनका जो वास्तविक नाम था वो क्या था, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं।
जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे देखिए उनके अनुसार पूछा गया है कि ब्रजभाषा गद्य का जो प्रारंभिक नमूना कब प्राप्त होता है। तो रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ब्रजभाषा गद्य का जो प्रारंभिक नमूना हमें देखने को मिलता है वो था संवत चौदह सौ। तो इस बात को भी आप यहाँ पर याद रख लीजिए ब्रजभाषा के बारे में। और यहाँ पर ये प्रश्न इन्होंने पूछा है, जब हम हिंदी के विकासक्रम की बात करते हैं देखना तो वहाँ पर हम देखते हैं। और इसके साथ ही साथ आप देखेंगे कि अगर खड़ी बोली गद्य की हम बात करते हैं तो इन्होंने चंद छंद वर्णन की महिमा को माना था कि वो प्रथम रचना है। लेकिन जब हम खड़ी बोली गद्य की शुद्ध और परिनिष्ठित प्रथम रचना की बात करते हैं तो तब ये भाषा योग वशिष्ठ जो राम प्रसाद निरंजनी की रचना आती है उसको मानते हैं। इन चीज़ों को भी आपने थोड़ा सा यहाँ पर याद रख लेना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इक्यावनवां क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी उपभाषा या बोली पश्चिमी हिंदी में नहीं है। यहां से ये बोलियों वाला जो प्रश्न है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये किसी भी एल टी टेट से लेकर के हमारा यूजीसी नेट हो गया या फिर कॉलेज कैडर की परीक्षा होगी, हर जगह आप देखेंगे कि उपभाषाएं, बोलियां ये कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इनसे ज़रूर जो है वो प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया है हमारी जो उपभाषा पश्चिमी हिंदी में नहीं है। पहली चीज़ तो आपको याद रख लेना है कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत जो है वो आ, हमारी कौन कौन सी ऐसी आ, जो आ, बोलियां हैं जो इसके अंतर्गत आती हैं, है ना। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है देखना, जो आपका बांगरू जिसको हम हरियाणवी भी कहते हैं वो भी इसमें रही है, कन्नौजी भी इसमें रही, बुंदेली भी इसमें रही, इसके अलावा यहाँ पर खड़ी बोली भी रही, इसके अलावा यहाँ पर ब्रज भी रही, ठीक है, ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, हरियाणवी, ठीक है। तो बुंदेली, कन्नौजी, हरियाणवी, बांगरू ये जो सारी हैं ये इसके अंतर्गत आती हैं। लेकिन बघेली जो है यहाँ पर नहीं आएगी। बघेली कहाँ पर हो जाएगी? ये हो जाएगी हमारी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत जो अर्धमागधी अपभ्रंश से निकली थी। तो इस बात को भी आपने याद रख लेना है। और पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन ही बोलियां आती है देखना, वो कौन कौन सी हैं? वो हैं अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, जिनको याद रखने के लिए सिंपल सी ट्रिक भी है, ए से अवधी, बी से बघेली, सी से छत्तीसगढ़ी। तो इस वाली बात को भी आप यहाँ पर याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, जन्मकाल के अनुसार जो निम्नलिखित कवि रहे हैं उनका सही क्रम बताना है। तो यहाँ पर मैंने शायद पीछे वाली वीडियो में भी आपको ये चीज़ बताई थी कि हमेशा जो कालक्रमानुसार जो प्रश्न पूछे जाते हैं देखना, वहाँ पर कोई ऐसे गौण कवि आपको नहीं पूछे जाते हैं, बिल्कुल जो श्रेष्ठ कवि होते हैं उनके बारे में ही प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि सही क्रम आपको बताना था। तो यहाँ पर देखिए भूषण का जो क्रम था, मतलब इनका जो समय था वो था सोलह सौ तेरह, देव कवि सोलह सौ आपका कब तिहत्तर, एंड घनानंद जो है ये 1689 हो गया, बिहारी पंद्रह सौ पचानवे हो गया। तो सबसे पहले कौन आ जाएगा? बिहारी आ जाएगा, बिहारी के बाद भूषण, भूषण के बाद देव, देव के बाद घनानंद। तो इस तरीके से ये वाला जो क्रम है वो सही हो जाएगा। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। और रीतिकाल हो गया, या फिर आपका निर्गुण संत काव्यधारा के जो कवि हो गए उनके बारे में, या फिर आपके जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध चाहे वो उपन्यास कहानियाँ वगैरह रही हों उनको क्रमानुसार पूछा जाता है। तो ज़्यादातर फोकस आपने ऐसी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं इनको ही याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए हिंदी में स्वरों की संख्या कितनी है? तो ये तो हम सब लोग जानते हैं कि हिंदी में स्वर जो है वो ग्यारह है। ठीक है, पतलून शब्द जो है वो किस भाषा का शब्द है, यहाँ से भी आपको थोड़ी बहुत नॉलेज रखनी है, क्योंकि इस तरीके का एक शब्द जो है वो ज़रूर पूछा जाता है विदेशी भाषाओं का। तो यहाँ पर जितने भी ये शब्द दिए गए हैं देखिए इन सब भाषा का ये शब्द नहीं आता, ये था पुर्तगाली का, तो इसको भी आपने याद रख लेना है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि सबसे ज़्यादा अगर कहीं से शब्द पूछे जाते हैं तो वो हैं अरबी और फारसी के शब्द। क्योंकि अरबी और फारसी के शब्द क्यों पूछे जाते हैं, क्योंकि जब हम हिंदी के विकासक्रम की बात करते हैं देखना, तब हम क्या देखते हैं, तब हम देखते हैं कि जो आपका जो हिंदुस्तानी एक भाषा रही जिसमें अरबी और फारसी शब्दों की बहुलता थी, और ये बहुलता आज तक हमें देखने को मिलती है, जिसे जो आपका राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद था उन्होंने क्या कहा था, अरबी और फारसी मिश्रित शब्दावली वाली जो भाषा रही जो हिंदुस्तानी थी उसे वे आम फहम और ख़ास पसंद भाषा कहते हैं। ठीक है, ये शब्द भी आपको याद रख लेना है, आम फहम और खास पसंद। ठीक है, खास पसंद भाषा कहा जाता है देखना, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। तो ज़्यादातर जो यहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे मुस्लिम रहे शासनकारी, और उनकी वजह से यहाँ पर हमारी जो भाषा रही उसमें क्या आया, उसमें जो हिंदुस्तानीपन या रहा, या जिसको हम कहते हैं कि अरबी और फारसी मिश्र जो शब्दावली रही उसका जो बोलबाला रहा, और उसी के चलते हम आज के समय में भी देखते हैं कि हमारी हिंदी में जो इस तरीके के शब्द हैं वो देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसलिए जब भी आप किसी भी एग्जाम में जाएं तो एटलीस्ट आप फारसी और अरबी के शब्दों को ज़रूर देख के जाइए कि कौन-कौन से शब्द जो हैं वो अरबी और फारसी के मिलते हैं। ठीक है, उसको आपने देखना है। नेक्स्ट है देखिए, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे क्या कहते हैं, तो वो रहता है हमारा कारक। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर जो पचपनवा कि इसका क्या आंसर होगा। थोड़े बहुत आप देखेंगे यहाँ पर व्याकरण से रिलेटेड प्रश्न भी जो है यहाँ पर पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी व्याकरण से संबंधित ही है। देखिए स्पर्श व्यंजन जो रहे हैं उसके कितने भेद हैं, तो ये आपको यहाँ पर बताया गया, पूछा गया है। देखिए स्पर्श व्यंजन, पहली चीज़ तो याद रख लेना है स्पर्श व्यंजन कितने हैं, कम हैं। कम से आप क्या समझते हैं, क से म तक के जितने भी वर्ण आते हैं ये हमारे स्पर्श जो व्यंजन के अंतर्गत आ जाते हैं। इसको याद रखना कैसा है, क च ट त प, क च ट त प। इसको याद रखने की एक और सिंपल सी ट्रिक है देखना कि हमारे वर्ग कितने हैं। कई बार ऐसे भी पूछा जाता है कि हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ग हैं, वर्ण नहीं पूछा है, देखिए वर्ग पूछा गया है। वर्ग क से क वर्ग, च से च वर्ग, ट से ट वर्ग, त से त वर्ग, प से प वर्ग। तो इस तरीके से ये सारे के सारे क्या हैं, क च ट त प। इसको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक है, कचोटता प्यार, ठीक है, आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं। कचोटता प्यार, क से कवर्ग, च से चवर्ग, ट से टवर्ग, त से तवर्ग और प से पवर्ग। ये है इसको सिंपल से ट्रिक जो है इसको याद रखने की। ओके, तो यहाँ से आपके पांच के पांचों वर्ग जो है वो आ जाते हैं। ठीक है, और यही इनका क्रम रहेगा। देखना, कुछ लोग जो है हिंदी वर्णमाला में आगे पीछे भी कर देते हैं, तो उसका भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। हालांकि आप सब लोग बहुत बड़े लेवल की एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं, तो ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं। लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, जो इसके लेखक कौन रहे हैं ये यहाँ पर पूछा गया है, तो ये थे विजयदेव नारायण शाही। यहाँ पर प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है देखना कि नई कविता में लघु मानव की कल्पना किसने की है, तो उसका आंसर भी विजयदेव नारायण शाही ही हो जाता है, तो इसको आपने याद रख लेना है। आपके लिए प्रश्न ये है कि नई कविता पत्रिका का जो प्रकाशन था वो किसने किया था और कब किया था, एंड नई कविता शब्द का इस्तेमाल जो है वो सबसे पहले किसने किया था, इस वाले प्रश्न को भी आपको याद रख लेना है। ये दो प्रश्न जो हैं ये आपके लिए दिया है मैंने, आप इन्हें कमेंट सेक्शन जाकर में जाकर मुझे बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सी रचना जो है अज्ञेय की नहीं है। देखिए अज्ञेय भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, इसकी जो रचनाएं हैं वो भी आपको थोड़ी बहुत याद करके जरूर जाना है। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं कि इनकी रचना कौन सी नहीं है, तो यहाँ पर हो जाएगी आत्मा की आंखें, जो रामधारी सिंह दिनकर की उन्नीस सौ चौंसठ में लिखी गई रचना रही है, तो इसको भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। बाकी महावृक्ष के नीचे हो गया, बावरा अहिरी हो गया, चिंता हो गया, ये सारी की सारी तीनों क्या हैं, ये अज्ञेय की रचनाएं रही हैं। इसके अलावा हमारा जो अगला प्रश्न है देखिए वो है यहाँ पर कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार तुलसीदास के ग्रंथों की संख्या कितनी है। तो उदय भानु और जो आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, इन्होंने इनकी जो ग्रंथों की संख्या कितनी मानी है वो बारह ही मानी है। इस बात को भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी देखना। आ, मतलब ये संख्या वाले प्रश्न आप देखेंगे ये पूछे ही जा रहे हैं। यूजीसी नेट में भी आप देखेंगे लास्ट टाइम देव कवि के बारे में पूछा गया था कि शुक्ल ने उसके ग्रंथों की संख्या कितनी मानी है, तो जो प्रमुख प्रमुख नाम है देखना उन्हीं के बारे में पूछा गया है, तो ये आपको यहाँ ध्यान रखना है इसके बारे में। आज का हमारा आखिरी प्रश्न है देखिए, परीक्षा गुरु के रचनाकार कौन रहे हैं। तो ये प्रश्न बहुत ही आसान सा प्रश्न है वैसे तो। परीक्षा गुरु पहले तो याद रख लेना किस विधा की है, ये उपन्यास विधा की रचना है एंड अठारह सौ बयासी में लिखा गया था लाला श्रीनिवास दास जी के द्वारा। ठीक है, तो ये थे आपके आज के थर्टी क्वेश्चंस। I hope कि इन सभी क्वेश्चन से आपको थोड़ा सा और आइडिया मिल गया होगा कि किस तरीके के प्रश्न जो है यहाँ पर पूछे जाते हैं इस एग्जाम में। और इस बारी मुझे लगता है कि इतना ईजी हमें नहीं रहने वाला है जो ये वाला एग्ज़ाम है, हमें थोड़ा सा अपनी तैयारियों को और ज़्यादा बेहतर बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि इतना आसान प्रश्न जो है मुझे नहीं लगता कि अब जो आपको एक बार फिर से देखने को मिलेगा, क्योंकि हम देखते हैं कि डे बाय डे जो एग्ज़ाम का लेवल है वो कैसा होता जा रहा है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता जा रहा है।
ठीक है, तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। तो ये था हमारा एक छोटा सा प्रयास दोस्तों। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है वो लाते रहते हैं। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।